नमस्कार, और एक बार आप सभी लोगों का फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने ही चैनल Wasty Besty पर। और आज Wasty Besty में हम लोग अपने इस वेस्ट को यूज करेंगे, यानी कि मटर के छिलकों को। मटर का सीजन चल रहा है और हम सभी के घरों में यूज होती है ढेर सारी मटर, पर क्या आपने कभी सोचा है कि मटर के इन वेस्ट छिलकों को हम बहुत बेहतरीन तरीके से यूज कर सकते हैं? एक नहीं पूरे तीन तीन तरीके शेयर करूंगी, जो भी तरीका आपको पसंद आए वो तरीका आप ज़रूर आजमाएं। चाहें तो तीनों तरीके भी आजमा सकते हैं, बहुत बेहतरीन तरीके। और जैसे कि मैं हर बार कहती हूँ कि जो भी हमारा बचा खुचा वेस्ट होता है वो सब कुछ होता है हमारे पेड़ पौधों के लिए बहुत ही लाभदायक। आप अगर चाहें तो अपने इसी बचे हुए वेस्ट से ही अपने पेड़ पौधों की एक पूरी की पूरी केयर कर सकते हैं। इनकेस अगर आपके यहाँ पेड़ पौधे नहीं हैं तो भी आप इन छिलकों का एक बहुत बेहतरीन तरीके से और भी यूज कर सकते हैं अपने आसपास किसी गाय को खिला के, क्योंकि ये छिलके जब डस्टबिन में आप फेंक देते हैं तो, तो पूरे के पूरे बेकार हो जाते हैं। और अगर आप किसी जानवर को खिला देंगे तो इसी बहाने उनका पेट भी भर जाएगा। और चलिए अब हम लोग जल्दी से देख लेते हैं कि वो तीन तरीके हैं कौन से। तो देखिए, पहला तरीका तो क्या है, इन छिलकों से आप बना सकते हैं अपनी किचन की Compost. Compost बनाने का पहले भी मैंने दो तीन तरीके शेयर किए हुए हैं, जिस तरीके से भी आप बनाना चाहते हैं उस तरीके से बनाएं, पर इन छिलकों को आप इसी अपनी Compost में यूज कर सकते हैं। बहुत बेहतरीन आपकी बनेगी Compost. और देखिए तरीका नंबर दूसरा क्या है, दूसरे तरीके में अगर आप लोग Compost बनाने का झंझट मोल नहीं लेना चाहते तो भी आप इन छिलकों को आप पानी में भिगो के रखिए। पूरा एक हफ्ते तक आप इनको पानी में भीगने दें, छिलके अच्छे से गल जाएंगे हमारे पानी में। उसके बाद आप इन छिलकों को मसल के, छान के और इस लिक्विड फर्टिलाइज़र को आप स्टोर करके रख सकते हैं। आपकी मर्जी है तो आप इसको तुरंत भी यूज कर सकते हैं, और अगर तुरंत नहीं यूज करना है, स्टोर करके रखना चाहते हैं तो ये कई महीनों तक आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं। जब आपको इसकी ज़रूरत हो तब आप इसको चार पाँच गुना पानी के साथ इसको डाइल्यूट करें और अपने पौधों में यूज करें। एक बेहतरीन सी हमारी लिक्विड फर्टिलाइज़र बनके हो जाएगी तैयार। बचे हुए छिलकों को आप Compost में यूज कर सकते हैं, नहीं यूज करना है तो इन छिलकों को फेंक भी सकते हैं। देखिए तरीका नंबर तीन, तरीका नंबर तीन में हमें क्या करना है, हमें सिंपली इन छिलकों को सुखा देना है। जहाँ पर भी आपके यहाँ बालकनी में, छत में जहाँ पर धूप आती है आप इन छिलकों को डाल के छोड़ दें, अपने आप ये सूखते रहेंगे। मैंने बहुत सारे ढेर सारे सुखा के रखे थे, आप लोगों से शेयर भी करना था, पर अनफॉर्चुनेटली बारिश हो गई कई दिनों तक और मैं छिलके उठाना भूल गई, सारे गीले हो गए। तो अभी तो फ़िलहाल के लिए उनसे मैंने अपना Compost बना दिया था। अभी दोबारा से थोड़े से सूखे थे तो वही शेयर कर रही हूँ। बहुत अच्छे से नहीं सूखे पर कोई नहीं, सुखाने का काम तो आप लोग कर ही लेंगे, बस आइडिया शेयर कर रही हूँ तो वही देखिएगा। अब इन छिलकों को हम लोग सुखा के किसी भी पॉलीथीन बैग में हम लोग स्टोर करके रख लेंगे। अभी जैसे ही हमारा मई जून का महीना आएगा तो हमें फिर से हमारे पौधों में मल्चिंग की ज़रूरत पड़ेगी, तब आप इन्हीं छिलकों से अपने पौधों में कर सकते हैं मल्चिंग।
तो मल्चिंग करने के साथ साथ एक और दूसरा तरीका, जैसे हम Kitchen Waste Compost बनाते हैं तो उस जो हमारा ढेर सारा उन सब्जियों के फलों के छिलके में जो मॉइस्चर होता है उसको कम करने के लिए कुछ ना कुछ हम सूखा मटेरियल मिलाते हैं और उन सूखे मटेरियल में से आप ये भी एक मटेरियल ऐड कर सकते हैं। चूँकि छिलके हमारे सूखे होंगे तो जो मॉइस्चर लेवल होगा हमारे उन Kitchen Waste का, उसका मॉइस्चर लेवल कम करेंगे तो उस तरीके से भी यूज कर सकते हैं। तीसरा एक और, जैसे हमारा होता है अपना गेहूं का भूसा यानी कि व्हीट स्ट्रा, कुछ इसी तरह से हमारा चने और मटर का भी भूसा होता है। गांव देहात में इन सभी छिलकों का बनता है भूसा, जानवर भी खाते हैं। तो जैसे आप व्हीट स्ट्रा यूज करते हैं कुछ इस इसी तरीके से आप इन मटर के छिलकों का भी आप स्ट्रा बना सकते हैं। आप दरदरा इनको किसी में पीस सकते हैं और बन जाएगा आपका एक इसका मटर का भूसा। उम्मीद है कि ढेर सारे तरीकों में से कोई ना कोई तरीका तो आपको पसंद आया होगा, तो यूज करिएगा। और वीडियो पसंद आया तो लाइक भी करिएगा। चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, जिससे कि आगे भी इसी तरह की ढेर सारी वीडियोज के अपडेट्स आपको मिलते रहें। जल्दी मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपने गार्डन का ख्याल रखें।